बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब खैरियत से होंगे। Welcome है आपका मेरे किचन में और आज मैं अपने किचन में आप लोगों के लिए बना रही हूँ ब्रेड चीज़ ऑमलेट। बहुत ही टेस्टी बनता है, इसमें बहुत सारी सब्जियाँ जाती हैं। बच्चों को आप इस बहाने सब्जियाँ खिला सकते हैं और इसमें ढेर सारा चीज़ जाता है, बच्चों को चीज़ बहुत ही पसंद होता है। तो आप अपने बच्चों को ये रेसिपी ज़रूर बना करके खिलाएं। तो चलिए देख लेते हैं कि हमारा ब्रेड चीज़ ऑमलेट कैसे बनेगा और इसमें क्या-क्या चीज़ें जाएंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पर मैंने तीन अंडे लिए हैं और उन्हें तोड़ लिया है। इसमें हम डाल देंगे लाल मिर्च। तो यहाँ पर मैंने इसमें लाल मिर्च डाल दिया है और इसमें नमक डाल दिया है और यहाँ पर मेरे पास कुछ सब्जियाँ हैं तो ये सब्जियाँ भी हम इसमें सारी ऐड कर देंगे। और नमक इस थोड़ा सा एहतियात से डालिएगा क्योंकि चीज़ में भी नमक होता है और हम इसमें पिज़्ज़ा टॉपिंग का यूज़ करेंगे, उसमें भी नमक होता है। और इन्हें अच्छी तरह से फेंट लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इन्हें अच्छी तरह से फेंट करके तैयार कर लिया है। तो देखिए ये जो मेरे पास दो ब्रेड के स्लाइस थे, इस पर हम पिज़्ज़ा टॉपिंग लगा देंगे। अगर आपके पास पिज़्ज़ा टॉपिंग ना हो तो आप शेजवान चटनी भी लगा सकते हैं। तो मेरे पास पिज़्ज़ा टॉपिंग है तो मैं वो लगा रही हूँ। तो इस पर अच्छी तरह से चारों तरफ हम अच्छी तरह से पिज़्ज़ा टॉपिंग को लगा देंगे। तो देखिए बहुत अच्छी तरह से मैंने इस पर चारों तरफ से लगा दिया है। और दूसरे ब्रेड के स्लाइस पर हम टमाटो केचप लगाएंगे। बच्चों को टमाटो केचप बहुत पसंद होता है तो बहुत अच्छी तरह से हम इस पर टमाटो केचप को लगा देंगे चारों तरफ अच्छी तरह से। तो मैंने खूब अच्छी तरह से इस पर टमाटो केचप को लगा दिया है चारों तरफ। और अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो देखिए यहाँ पर एक तवा मैंने रखा था और तवे पे मैंने बटर अप्लाई कर दिया है और हम अपने ब्रेड के स्लाइसेस को इस पे रखेंगे। तो ये मैंने ब्रेड का स्लाइस एक रख दिया है और उसके बाद हम इस पे चीज़ लगा देंगे। तो दो स्लाइस मैंने चीज़ के लिए थे और दोनों ही स्लाइस हम इस पर लगा देंगे। तो ये मैंने दो स्लाइस ब्रेड के ऊपर रख दिए हैं और दूसरा वाला जिस पे हमने टमाटो केचप लगाया था उसे भी हम इस पे रख देंगे और दोनों साइड से इसे बहुत अच्छी तरह से हम सेकेंगे एक अच्छा सा कलर आने तक। तो बहुत अच्छी तरह से दोनों साइड से सेक लेंगे। तो देखिए एक तरफ बहुत अच्छा सा कलर आ गया है हमारे ब्रेड पे और दूसरी साइड से भी हम इसे इसी तरह से सेक लेंगे। तो देखिए दोनों साइड से बहुत अच्छी तरह से हमारा ब्रेड जो है वो फ्राई हो गया है, सिक गया है बहुत अच्छी तरह से। अब हम इसे निकाल लेंगे। तो ये मैंने इसे निकाल लिया है और तवे पे हम थोड़ा सा बटर और अप्लाई करेंगे। तो यहाँ मैं थोड़ा सा बटर इस पर और अप्लाई कर देती हूँ। तो इस तरह से हम इस पर बटर लगा देंगे अच्छी तरह से और उसके बाद हम ऑमलेट को फ्राई करेंगे। तो देखिए बहुत अच्छी तरह से हमारा बटर जो है वो गर्म हो गया है और इसमें अब हम अंडे को अच्छी तरह से थोड़ा सा और बीट कर लेंगे, फेंट लेंगे और उसके बाद डाल देंगे इस तरह से और इसे चारों तरफ स्प्रेड कर देंगे अच्छी तरह से। इस तरह से इसे स्प्रेड कर देंगे, फैला लेंगे चारों तरफ। तो देखिए इस तरह से ये हो गया है और इसे अब हम थोड़ा सा पकने देंगे।
तो देखिए ये पक गया है और अब अपना ब्रेड का स्लाइस जो हमने टोस्ट किया था, इसे हम इसमें रख देंगे और चारों तरफ से हम इसे कवर करेंगे ऑमलेट से। तो इस तरह से पहले ऑमलेट को हम किनारे से छुड़ा लेंगे और उसके बाद हम इस पर इसे लगा देंगे। चारों तरफ से इस ब्रेड के स्लाइस को हम कवर कर देंगे। एक पॉकेट का शेप हम इसे दे देंगे। तो देखिए इस तरह से हम इस पर ये लगा देंगे चारों तरफ से, इसे कवर कर देंगे ब्रेड को इस तरह से। बहुत ही टेस्टी ब्रेड चीज़ ऑमलेट बन करके ये तैयार होता है। बच्चों को तो ये बेहद पसंद होता है, बड़ों को भी ये बहुत अच्छा लगता है। तो नाश्ते में आप सुबह के टाइम इसे बना सकते हैं, आप बच्चों को इसे लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। वीडियो अच्छी लगती हो अगर आपको मेरी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर भी किया करें। तो देखिए ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। बहुत अच्छी तरह से दोनों साइड से मैंने इसे अच्छी तरह से सेक लिया है। देखिए देखने में कितना ही शानदार लग रहा है और खाने में तो इसका कोई जवाब ही नहीं है। टेस्ट इसका बहुत ही यूनिक होता है, बहुत ही टेस्टी बन करके ये तैयार होता है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो रेसिपी हमारी हो गई है तैयार और आपको मैं दिखाती हूँ इसे सर्व करके। तो लीजिए अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बन करके तैयार हो गया है हमारा ब्रेड चीज़ ऑमलेट। बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बना था। मेरी फैमिली में सबने बहुत इंजॉय किया। आप भी अपने घर में इसे बनाएं और अपने बच्चों को खिलाएं, बड़ों को भी खिलाएं, सभी को ये बहुत पसंद आएगा। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है, मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए। तो चलती हूँ, दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।